हेलो फ्रेंड्स, मैं Pradeep स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज के क्विज क्लास में हमने साइंस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को शामिल किया है जो आपके आने वाले सारे एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। प्रत्येक सवाल के लिए आपको पाँच सेकंड्स का टाइम दिया जाएगा। अगर आपको आंसर पता हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके अपने खूबियों को और अपने खामियों को जरूर जांचें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास। आज का पहला सवाल है, मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है? आंसर है फीमर। मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ी हड्डी फीमर होती है। अगला सवाल है, फीमर नाम का हड्डी मानव शरीर के किस अंग में पाया जाता है? आंसर है थाई यानी जांघ। फीमर नाम की हड्डी मानव शरीर के जांघ में पाई जाती है। अगला सवाल है, मलेरिया में कौन सा अंग प्रभावित होता है? आंसर है प्लीहा। मलेरिया में प्लीहा प्रभावित होता है। अगला सवाल है, मनुष्य के शरीर का यूरिया लेवल बढ़ जाने से शरीर का कौन सा भाग काम करना बंद कर देता है? आंसर है वृक्क यानी किडनी। मनुष्य के शरीर का यूरिया लेवल बढ़ जाने से किडनी काम करना बंद कर देता है। अगला सवाल है, फलों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? आंसर है पोमोलॉजी। फलों के अध्ययन को पोमोलॉजी कहा जाता है। अगला सवाल है, विज्ञान की शाखा फोटोसोनिक्स में किसका अध्ययन किया जाता है? आंसर है पौधों पर ध्वनि का प्रभाव। विज्ञान की शाखा फोटोसोनिक्स में पौधों पर ध्वनि का प्रभाव का अध्ययन किया जाता है। अगला सवाल है, पानी में साबुन घोलने से पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? आंसर है पृष्ठ तनाव कम हो जाता है। पानी में साबुन घोलने से पृष्ठ तनाव कम हो जाता है। अगला सवाल है, रक्त कोष में रक्त को किस रसायन के साथ मिलाकर रखा जाता है?
आंसर है सोडियम नाइट्रेट और डेक्सट्रेट। रक्त कोष में रक्त को सोडियम नाइट्रेट और डेक्सट्रेट के साथ मिलाकर रखा जाता है। अगला सवाल है, पानी का घनत्व किस ताप पर अधिकतम होता है? आंसर है चार डिग्री सेल्सियस। पानी का घनत्व चार डिग्री सेल्सियस के ताप पर अधिकतम होता है। अगला सवाल है, भूपर्पटी में सर्वाधिक पाए जाने वाले तत्व कौन सा है? आंसर है ऑक्सीजन। भूपर्पटी में सर्वाधिक पाए जाने वाले तत्व ऑक्सीजन है। अगला सवाल है, ध्वनि के चाल पर ताप का क्या प्रभाव पड़ता है? आंसर है कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। ध्वनि के चाल पर ताप का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। अगला सवाल है, तारा बनने की प्रक्रिया का प्रारंभ किन गैसों से होता है? आंसर है हाइड्रोजन और हीलियम। तारा बनने की प्रक्रिया का प्रारंभ हाइड्रोजन और हीलियम गैसों से होती है। अगला सवाल है, आकाश का सबसे चमकीला सितारा कौन सा है? आंसर है शुक्र। आकाश का सबसे चमकीला सितारा शुक्र है। अगला सवाल है, मधुमक्खियों के काटने पर किसके कारण दर्द होता है? आंसर है फार्मिक अम्ल के कारण। मधुमक्खियों के काटने पर फार्मिक अम्ल के कारण दर्द होता है। अगला सवाल है, पौधों के किस भाग से हल्दी प्राप्त होती है? आंसर है तना। पौधे के तने वाले भाग से हल्दी प्राप्त होता है। अगला सवाल है, कोशिका का ऊर्जा घर किसे कहते हैं? आंसर है माइटोकॉन्ड्रिया। कोशिका का ऊर्जा घर माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं। अगला सवाल है, कृत्रिम उपग्रह में ऊर्जा का स्रोत क्या होता है?
आंसर है सौर बैटरी, सोलर सेल। कृत्रिम उपग्रह में ऊर्जा का स्रोत सौर बैटरी होता है। अगला सवाल है, सीवी रमन को भौतिकी के लिए नोबेल पुरस्कार कब मिला था? आंसर है 1930 ईस्वी। सीवी रमन को भौतिकी के लिए नोबेल पुरस्कार 1930 ईस्वी में मिला था। अगला सवाल है, प्रोटीन किनसे मिल के बने होते हैं? आंसर है एमिनो अम्ल से। प्रोटीन एमिनो अम्ल से मिल के बने होते हैं। अगला सवाल है, सूर्य में ऊर्जा का निर्माण किस प्रकार होता है? आंसर है नाभिकीय संलयन द्वारा। सूर्य में ऊर्जा का निर्माण नाभिकीय संलयन द्वारा होता है। अगला सवाल है, हेमेटाइट किसका अयस्क होता है? आंसर है लोहा का। हेमेटाइट लोहा का अयस्क होता है। अगला सवाल है, सेब के खाने वाला भाग क्या कहलाता है? आंसर है थैलामस। सेब के खाने वाला भाग थैलामस कहलाता है। अगला सवाल है, संवेग कैसी राशि है? आंसर है सदिश राशि। संवेग सदिश राशि है। आज के क्लास में बस इतना ही। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल को सेलेक्ट कर दे ताकि आने वाले सारे क्लास के वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। धन्यवाद।